Two
इधर इधर से इधर इधर रोशनी अच्छी आएगी।
one two three start.
Hello guys welcome to Greens Buddha. Guys आज का वीडियो बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि जो आज मैं आपके लिए प्लांट लेकर के आया हूँ वो है Casurina का प्लांट Casurina का bonsai ठीक है ना? तो इस टाइप का bonsai काफ़ी अच्छा होता है bonsai के लिए। ये जो प्लांट है पर्टिकुलर Casurina जो है, जो आप पाइन में अगर रुचि रखते हैं bonsai बनाने के लिए तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है पाइन का एक bonsai बनाना। तो जो भी आज इन्फॉर्मेशन होगा, क्योंकि कई लोग बोलते हैं मेरे को कि पाइन का bonsai बेसिकली ऑस्ट्रेलियन पाइन बोलते हैं या Casurina बोल सकते हो। ये Casurina बिल्कुल डिफरेंट वाला है, आप कंफ्यूजन मत होना, एक इंडियन वैरायटी होती है, एक बाहर की वैरायटी होती है। तो इसके नीडल्स बहुत छोटे छोटे होते हैं। तो इसी के बारे में जानकारी दूंगा। कई लोग क्वेश्चंस होते हैं, सर Casurina जो होते हैं हमारे, हम घर लेकर के जाते हैं और वो मर जाते हैं। तो उसकी भी मैं ट्रिक्स बताऊंगा किस तरीके से आप उसको सेव कर सकते हो और बचा सकते हो। तो गाइस मैं दिखाता हूँ Casurina को किस तरीके से हम लोग डेवलप करते हैं और किस तरीके से हम उसको बनाते हैं। तो पर्टिकुलर ये प्लांट दिख रहा है, ये जो bonsai दिख रहा है, ज़्यादा एज तो नहीं है, तीन चार साल का ये जो bonsai है वो इसको बनाने में लगा है। और बेसिकली जो मेरे ट्रिक्स होते हैं जो मैं आपको आपके साथ शेयर करता हूँ ज़मीन में उगाने वाला, तो ये ज़मीन में उगाया हुआ एक प्लांट है जो bonsai है, इसको हमने ज़मीन में उगाया है और उसके बाद ये जब थिक हुआ इतना तो मैंने इसको डिज़ाइन दिया है और इसके ब्रांचेस को अच्छे से शेप किया है। तो ये bonsai जो है Casurina का है। अब मैं इसकी मेन केयरिंग के बारे में बताऊंगा किस तरीके से केयर करते हैं, क्योंकि मेन जो आपका जो क्वेश्चन होता है मेरे मेरे से वो केयरिंग को लेकर के होता है, किस तरीके से केयर करें। बनाने का तो खैर आप हमसे परचेज़ करते हो और छोटे छोटे प्लांट्स उसको केयर केयर में ही दिक्कत आती है ज़्यादातर जो केसेस देखेंगे मैंने। तो बेसिकली ये प्लांट जो है काफ़ी ज़्यादा पानी रिक्वायरमेंट होती है इस प्लांट की, आपको पानी भरपूर मात्रा में देना होता है। इसके साथ जो मैंने देखा अब तक, ये जो प्लांट है Casurina का, इसके साथ जो मैंने अभी, अभी तक नोटिस किया है कि ये जहां आपने पानी देना कम किया, वहीं इस प्लांट में थोड़े थोड़े से चेंजेस आप देखोगे, नोटिस करोगे। अभी आप देखते हो ये प्लांट जो है काफ़ी ग्रीन नज़र आ रहा है, लश ग्रीन नज़र आ रहा है, इसके नीडल्स बहुत सुंदर नज़र आ रहे हैं, बहुत ग्रीनिश नज़र आ रहा है, क्योंकि इस समय जो है पानी की पूर्ति बहुत अच्छी हो रही है। तो ये जो प्लांट है, अब इसकी मैं केयर बता देता हूँ किस तरीके से करते हैं। अगर आपने ये परचेज़ करा है तो एक बात का ज़रूर ध्यान रखना, जब भी हम आपको शिप करेंगे ये प्लांट, आप जब भी हमसे परचेज़ करते हो, लेकर के जाते हो अपने पास या कहीं से भी आप परचेज़ करते हो इस प्लांट को, तो आपको मेन इसके ये जो पॉट है उसके ऊपर जो लेयर है उसका काफ़ी ध्यान रखना होता है। अभी तो फ़िलहाल फ़िलहाल रेनी सीज़न चल रहा है तो इन दिनों इनको ज़्यादा केयर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, क्योंकि अपने आप ही इसको पानी भरपूर मात्रा में मिल रहा होता है। फिर भी आपको एक काम करना ज़रूरी है, क्योंकि ये प्लांट जो है बहुत ज़्यादा पानी मांगता है। जितना पानी दोगे उतना ही जल्दी ये ग्रोथ पकड़ेगा, बहुत फास्ट ग्रोथ होगी इसकी। तो यहाँ पे क्या है, मैंने ये गोबर का खाद डाला हुआ है, बहुत ज़्यादा गोबर का खाद है, बिल्कुल सड़ा हुआ। एक बात का ध्यान रखना है, आपको एकदम सड़ा हुआ गोबर का खाद लेना है, मल्चिंग बोलते हैं इसको।
लगभग अगर इसका पॉट का साइज़ इतना है तो लगभग मैंने यहाँ से दो इंच लगभग लेके चलो, एक डेढ़ इंच या दो इंच लेकर के चलो, उतना पूरा का पूरा मैंने गोबर के खाद से भर दिया है। तो Casurina की खासियत यही होती है कि आप जितना ऊपर से गोबर का खाद डालोगे उतना ही ज़्यादा इसको बेनिफिट मिलता है ग्रोथ के अंदर। ये जो आप छोटे छोटे इस टाइप के देखते हो, ये भी इसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है, क्योंकि इसकी जो जड़ें होती हैं ऊपर की तरफ भी बढ़ती हैं, ऊपर की तरफ फाइब्रस रूट्स बढ़ेंगे और इन इन जो इस टाइप के ढेले टाइप के बने हुए हैं इसके अंदर भी इनके जड़ें घुस जाती हैं और बहुत सारा बहुत सारा घुस जाएगा इसके अंदर और न्यूट्रिशन भी लेंगी और अपना ग्रोथ भी अच्छा दिखाएंगी। तो ये मल्चिंग होता है। और इसको करने के बाद आपको यहाँ पे जो एक बात का और ध्यान रखना है, आपको इसके ऊपर मॉस ग्रास रख देना है या फिर जूट बैग होता है उसे ढक देना है। लेकिन ये केयर कब करना है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारे ये जो Casurina का bonsai है मर गया, तो ये गाइज मरता कब है? ये बेसिकली ज़्यादातर आपको मरने का जो देखा जाएगा इंसिडेंट जो होता है इसके लॉस का, वो मई जून के मंथ में होता है। अप्रैल के बाद आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। उसमें क्या होता है, हीट वेव ज़्यादा चल रही होती हैं और थोड़ा सा भी आप, अगर आपने पानी मिस किया, एक दो दिन का अगर गैप हो गया, कम पानी आपने डाला, तो इसकी पत्तियाँ डायरेक्टली ड्राई होने लग जाएंगी, सूखने लग जाएंगी। तो ये आपका साइन होगा कि आपका प्लांट हल्का भी आपने आपने इसके अंदर ड्राइनेस एब्जॉर्ब किया, आप समझ लो कि आपको पानी देना है, इस प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी देना है और मल्चिंग करना है। तो इन दिनों आप ज़रूर कोशिश करो कि अपने प्लांट को, अपने bonsai को मल्चिंग कर दो, ऊपर से एक लेयर लगा दो मॉस ग्रास का और गोबर का खाद इसके अंदर भर दो। तो इस टाइप से आपको केयर करना है। प्लस मैं अगर मैं इसकी और केयर की बात करूँ वायरिंग का, तो वायरिंग के लिए काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है ये प्लांट। ये जो आप देख रहे हो प्लांट, इसका जो ब्रांचेस देख रहे हो, ये काफ़ी सूटेबल होता है वायरिंग के लिए। लेकिन वायरिंग करने से पहले आपको ध्यान देना होता है, ये जो भी आप ब्रांच पे आप वायर करते हो, जैसे let's say ये वाला अगर हमारा ब्रांच है, तो इसको पहले आपको थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है। इसको हल्का फुल्का ऐसे करके मूव करो, थोड़ा थोड़ा घुमा करके वायर लपेटने से पहले आप इसको सॉफ्ट कर लो। सॉफ्ट होने से क्या होगा, ये इस पर जब आप तार लपेटोगे तो ये बहुत जल्दी मुड़ेगा। देखो इतना मोटा सा ब्रांच है लेकिन फिर भी कितना फ्लेक्सिबल है। लेकिन थोड़ा सा अगर हम ड्रामा ऐड करना चाहते हैं, थोड़ा सा curve twist and twist and turns वगैरह देना चाहते हैं, तो आपको थोड़ा सा इसको ऐसे ऐसे करते रहना है थोड़ी देर के लिए, जिससे कि ये थोड़ा ब्रांचेस का फ्लेक्सिबल हो जाए। और जब वायर लपेटो और इसके अंदर थोड़ा सा कर्व दो, टर्न्स दो, तो बहुत ईजिली ये अपने शेप में जाके सेट हो जाए। इस तरीके से आपको इसको देखभाल करना है। प्लस मैं अगर फर्टिलाइज़र की बात करूं तो ये काफ़ी सूटेबल है, जो गोबर का खाद इसमें डला है बहुत ज़्यादा सूटेबल है। इसके आगे आपको कुछ नहीं करना, बस इसको आप डाल दो। आपका ये जो bonsai है बहुत ज़्यादा ग्रीन रहेगा हमेशा, मतलब ग्रीन ही रहेगा हमेशा। इवन जब हीट वेव चल रही होंगी तब भी ग्रीन ही रहेगा। लेकिन ऊपर आपको जूट बैग जो होता है जूट का बना हुआ, उसको आप उस उससे आपको ढकना ज़रूर है। तो इस तरीके से आप अपने प्लांट को बचा सकते हो। तो अगर आपने ये Casurina हमसे परचेज़ कराया, कहीं से परचेज़ कराया, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और केयर करने में काफ़ी मददगार रहेगा। फर्टिलाइज़र में फिर आप छोटे छोटे इनऑर्गेनिक ग्रेनुअल्स होते हैं जैसे कि डीएपी वगैरह, वो थोड़ा थोड़ा डाल दिया करो, जिससे कि ये प्लांट की ग्रोथ में काफ़ी मददगार रहेगा, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो गाइज़ ये रहा Casurina के ऊपर छोटा सा एक वीडियो, अगर आपने परचेज़ करा तो आपको हेल्पफुल रहेगा। ये वीडियो आप ज़रूर देखो और सीखते रहो bonsai इसी तरह, और हमें फॉलो करो, सब्सक्राइब करके रखो हमें। और अगर वीडियोस हमारे पसंद आ रहे हैं तो कमेंट ज़रूर करो और शेयर भी करते रहें हमारे वीडियोस को, जिससे कि और लोगों को जो bonsai में इंटरेस्ट रखते हैं, गार्डनिंग में इंटरेस्ट रखते हैं, उनको हेल्प मिल सके। चलिए गाइस, मिलते हैं नए वीडियोज़ में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए GREENS BUDDHA की तरफ से नमस्कार।